यहीं दोस्तों, दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल ग्यानदे होस्ट में और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ राजिस्तान फायर मैन ओनलाइन फॉर्म 2021 के बारे में कि कैसे आपको फॉर्म फिलप करना है तो आप इस वीडियो को देखते रहिए मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ जिससे कि आप इस फॉर्म को बिना किसी मिश्टेक के भर पाओगे तो चलिए दोस्तो सुरू करते हैं दोस्ते याप पर फॉर्म फिलप से पहले आप इसके इलिजिबिल्टी के बारे में इंफॉर्ट में इंफोर्म सन जान लीज야지ए वैसे मैंने इसके slaves and eligibility criteria के बारे में detail में वीडियो बना रखी है दोनों वीडियो के link आपको इसी वीडियो के description में मिल जाएंगे अब यहाँ पर भी आप तोड़ा sort में इसमें जान लीजे कि आप लोग इस form को 18 अगस्त 2020 से लेकर के 16 सितंबर 2021 तक भर पाएंगे age आपकी 18 से 40 साल के बीच रखी है जो की एक एक 2022 तक count किये जाएगी fees के अगर बात करें तो UROBC और other state के लिए 450 है BC, MBC, EWS के लिए 350 है SC, HTS के लिए 250 है नीचे आप आप देख लीजी assistant fire officer की post है और fireman की post है इन दोनों पर आपके form फिलप किया जाएंगे फिर बात करें qualification की तो जो आपकी fireman की post है इस पर apply करने के लिए दस्वी and आपसे 6 मंद का basic elementary fireman training course मांगा है मैं आपको बता दूँ कि अगर आपके पास ये basic elementary fireman training course नहीं भी है तो आप तब भी apply कर पाएंगे सिर्फ दस्वी पास के माध्यम से और जब आपका इसमें selection हो जाएगा तो उसके एक साल के अंदर आपको time दिया जाएगा कि आप अपने खर्चे पर 6 मंद का ये course कर ले और आपको फिर उसके बाद joining मिल जाएगी तो यहाँ पर दोस्तों आपने eligibility की जानकारी जान लिए अब बात करते कि कैसे आपको इस phone को बढ़ना है अभी जो आप वीडियो में देख पा रहे हुए आपका apply link है ये link मैं आपको वीडियो की description में देने वाला हूँ इस link को आपको open कर लेना है और जो इस step में आपको बताने वाला हूँ इन steps को follow करते जाना है यहाँ पर आपको दो option देखने को मिलेंगे एक है login का और दूसरा है registration का तो अगर आप पहले से इसके अंदर register हो तो आपको यहाँ पर अपनी digital identity पासवर और capture डाल करके login कर लेना है पर अगर अभी आप फ्रेसर हो तो आपको पहले registration करना होगा तो यहाँ पर आपको registration के उपर click कर देना है अब click करने के बाद आपके सामने कुछ थोड़ा सा जो इंटरफेस है वो different होगा यहाँ पर आप citizen, उद्धियोग, government employee और facebook, google, tutor यानि कि यह option आपको दिये गए जिनके माध्यम से आप इसके अंदर register हो सकते हो तो यहाँ पर आप जिस भी माध्यम से होना चाहते हो हो सकते हो मैं आपको यहाँ पर google का इस्तमाल करके बताने वाला हूँ कि कैसे आप इसमें account यानि के registration कर पाओगे तो यहाँ पर आप google select कर लीजिए जैसे आप google select करोगे तो जो भी आप email ID यहाँ पर देना चाहते हो registration करने के लिए वो यहाँ से अगर आपके पहले PC के अंदर बहुत सारी email ID है वो आपको select कर लिए नहीं तो आपको अपनी email ID भर करके आगे मैं आपको बताता हूँ कि क्या करना होगा जो भी password आपकी email ID का है वो आपको यहाँ पर भर देना है और फिर आपको next के उपर click कर देना है अब जैसे आप next के उपर click करोगे तो आपकी website जो sorry आपकी जो email ID हो login होगी login होने के बाद आपसे permission मांगी जाएगी तो अभी आप देखते रहे हैं थोड़ा processing हो रही है processing होते होए मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ताकि आप ये न बोले कि आपने तो बीच में से information skip कर दी और फिर अपने आप form को भड़ दिया दोस्तो processing होने के बाद आपके सामने display पर एक link आएगा आपको उपर वाले link पर click कर देना है और click करने के बाद आप यहाँ पर कुछ इस तरह का interface देख पाऊगे जहाँ पर आपके जो email ID का username है वो यहाँ पर आ चुक है जैसा कि आप देख पा रहे हो अब आपको यहाँ पर एक password select करना होगा जो कि आपका मन पसंद होना चाहिए और इसमें आपका एक small word, capital word और digit और साथ एक special word भी होना जरूरी है और जो आपकी password की जो संख्या है वो 5 से लेकर 20 character के बीच में होनी चाहिए तो यहाँ पर मैं एक password select कर लेता हूँ यानि के भर लेता हूँ आपको भी अपनी मन पसंद के नुसार यहाँ पर एक password भर लेना है तो चलिए मैं आपर यह password भर करके दुबारा confirm कर देता हूँ उसके बाद आता है mobile number यहाँ पर आपको अपना mobile number fill up कर देना है जो की working होना चाहिए और नीची जो आपकी email ID है जिससे आपने registration किया है वो तो पहले से यहाँ पर available है अब आपको क्या करना है आपको नीचे register के उपर click कर देना है register पर click करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का alert आजाएगा जहाँ पर दिया है registration successful for SSOID Amjad Malik 5 it is strongly recommended to change the password at first login यानि कि जो आपका registration है और successful हो चुका है साथ ही आपको यह भी recommend किया जा रहा है कि जब आप first login करो तो आपको अपना password चेंज कर लेना चाहिए तो यहाँ पर आप मैं okay करता हूँ और okay करने के बाद जैसे ही आप okay करोगे तो आपके सामने अब sign in का page open होगा जो कि आपका सबसे पहले हुआ था तो यहाँ पर आपको अपनी SSO ID भरनी है जो कि आपका username होगी और जो कि अभी आपने देखी है registration करने के बाद अब यहाँ पर जो password आपने select किया था अभी जो आपका registration है वो करते वक्त वो आपको भर देना है फिर यहाँ पर जो capture code यानि कि जो security दी है security number दी है यह यहाँ प यहाँ पर देख पा रहे हो यहाँ पर जो आपकी जो SSO ID या यहिन के username है इसके बाद आपका फ़र्ष नेम है तो यहाँ पर आपको अपको फना first name डाल देना है अगर आपको कोई last name है और यहाँ दाल देना है वो भी आपको यहाँ पर fill up कर देना है मैं आपको बता दू़ क्योंकि जो आप यहाँ पर name fill up कर रहे हो यह name आपको अपनी 10th की mark sheet के नुसारी बढ़ने होगे इसके बाद date of birth यहाँ से आपको अपनी date of birth select कर लेनी है जो भी आपकी date of birth है वो यहाँ से आपको इस परकार से select कर लेनी है। जिसे कि मैंने अभी यहां पर आपको select करके दिखाया है। इसके बाद आपको अपना gender select करना है। फिर यहां पर आपका जो mobile number है तो आपने पहले ही भर दिया है। अब आता है telephone number क्या आप उसके अलावब कोई और number भी देना चाहते हैं तो आप वो यहां पर भर सकते हूँ, आपका postal address क्या है, आपको यहां पर अपना postal address भर देना है, यहां पर आपको अपना postal code fill up कर देना है, फिर इसके बाद आपको अपनी district यहां पर भर देनी है, इसके बाद यहां से आपको अपनी state select कर लेनी है जो भी आपकी state है वो आपको यहां से select कर लेनी है अब इसके बाद आपको यहां पर है बहामास ID enrollment number तो यह आपके लिए नहीं है और यह भी आधार ID वी ID यह भी आप यहां से भर सकते हो अगर आप चाहो तो तो जैसे आप इसके उपर क्लिक करोगे तो यहां पर आप अपडेट आधार नमबर यानिके अपनी जो आधार कार्ड की virtual ID है वो यहां पर भर सकते हो और भरने के बाद आपको continue के उपर क्लिक कर देना है और फिर जब आपके सभी जानकरी भर जाए तो आपको अपडेट के उपर क्लिक कर देना है अप आपको एक notification, message और mail के माध्यम से भेज दिया गया है अब आपको यहां पर ok करना है अब जब आप ok कर लोगे तो आपके सामने आपके जो form है उसका dashboard open हो जाएगा अभी processing हो रही है processing होने के बाद आप यहां पर देखोगे कि आपके form का dashboard open हो चुका है अब मैं आपको बताता आपके सामने इस तरह के यह option आजाए आपको क्या करना होगा यहां पर आप जैसे नीचे आओगे तो देखोगे recruitment portal तो आपको इसके उपर क्लिक कर देना है ongoing recruitment के उपर क्लिक करने के बाद यहां पर दोस्तों आप देखेंगे direct recruitment of assistant fire officer and fireman तो आपको यहां पर नीचे apply now के basic information आजाएगी तो आपको यहां पर एक एक करके इन सभी जानकारी को भरना है जिसे कि आपका नाम आपको यहां पर enter करना है और यह 10th की mark sheet के नुसार होना चाहिए इसके बाद यहां पर दोस्तों आपको अपने father का name enter करना है यहां पर आपको अपनी माता जी का नाम enter करना ह इसके बाद आपको अपना gender select कर लेना है फिर यहां पर आपको date of birth अपनी select करनी होगी पहले यहां पर जो भी आपका year हो select कर लीजे फिर यहां से month और उसके बाद में day तो आपकी date of birth आ जाएगी caste category आपकी कौन सी है वो आपको यहां पर select कर लेनी है अगर आप आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग यान के EWS से है तो yes कर दीजे ने तो आपको no करना है अगर आप special adult category candidate तो आपको अपनी category select करनी होगी ने तो no applicable select कर दीजे फिर यहां पर नीचे आपका religion आपसे पूचा है त चीवित पती पतनी है उसका answer आपको करना है और अपने बच्चों के संख्या बतानी है कि इस एर से पहले कितने थे और इस एर के बाद में कितने थे अब आपको यहां पर अपना mobile number enter करना है यह number enter करने के बाद email ID यहां पर आपको भर देनी है अगर यहां पर नहीं दी गई है अप्लाइं फोर तो आप कौन से छेतर से अप्लाइ कर रहे हो क्या आप राजिस्तान के अनुसुची छेतर से संबंदित है अगर हां तो यस कीजिए नहीं तो आपको नो करना है इसके बाद दोस्तों यहां पर correspondence address और आपको अपना present address फिलप करना है अपनी ID के according यह फिल यहां पर आपको अपने post office district अपिन कोड डाल देना है पर्मनेंट address अगर आपको परजैंड यहनके correspondence और पर्मनेंट address से में तो यहां पर टिक कर दीजे टिक करने के बाद दोस्तों आपको नीचे आ करके next के उपर किलिक करना है next के उपर किलिक करने के बाद आपके सामने personal detail आजाएगी अब आपको यहां पर nationality में इंडिन सेलउक्ट कर देना है आपकी home state जो भी है वो home state आपको select कर लेना है उस state के अदर आपके कौन सी district है वो आपको select करना है यहाँ पर आपको अपना बलोक सिलेक्ट कर लेना है तैसील आपको सिलेक्ट कर लेनी है फिर यहाँ पर आपको अपने विलेज का नाम सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर दोस्तों गर आप इंडिया के अंदर बाहर से सैटल हुए हो तो आपको यस करना है नहीं तो आपको न करना है क्या आप एक में धावी खिलाडी है अगर है तो यस कीजे ने तो यहाँ पर भी आपको नो करना है क्या आप एसे केंड़ेट हो तो यस कीजे ने तो आपको नो करना है क्या आपकी परिवारिक आए धाय लाग से कम है अगर है तो यस कर दीजे ने तो आपको नो करना ह इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो आपको option दिये जा रहे है अतरिक्त category के अगर आप इनके उपर लागू होते हो या फिर आपके उपर इनमें से कोई points लागू होता है तो वो टिक कर दीजिए नहीं तो नीचे आपको next के उपर click करना है next के उपर click करने के बाद यह जानकारी आपके से हो जाएगी और आपके सामने qualification की जानकारी आजाएगी जहाँ पर आपको सबसे पहले 10th की जानकारी भढ़नी है तो subject में आपको all subject लिख देना है फिर यहाँ पर आपको अपने board का नाम देना है कि आपने किस board से की है role number आपको क्या आता हूँ यहाँ पर आपको enter कर देना है इसके बाद result परिणाम किस के अंदर था CGP, grade या फिर percentage वो आपको select करना है कौन से year के अंदर आपने pass कर ली थी वो आपको select करना है और percentage आपकी कितनी थी किये तो आपको subject के अंदर अपनी qualification का नाम देना है कि आपने कौन सी qualification की है board की जिंगाप पर आपको अपनी university या फिर institute का नाम दे देना है अब आपको नीचे यहाँ पर नो ही रहने देना है और यह रहने पर आपको यहाँ पर next के उपर click करके यहाँ से आपको okay करना है बट आपको पहले एटिक करना होगा तभी आप यहाँ से next कर पाएंगे अब next के उपर click करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा interface आजाएगा जहाँ पर आपको photograph, signature in Hindi और English के अंदर upload करना है तो सबसे पहले यहाँ पर photo का size पर आपको हिंदी के अंदर करना है बिसिकलिए आपको अपना नाम हिंदी में लिख देना है और उसको यहाँ पर open करके upload कर देना है मैं इस phone को demo के रूप में भर रहा हूँ इसलिए मैं यहाँ पर दोनों में same signature ही upload करने वाला हूँ बिलता तो no mark लिख सकते है अब आपको next के उपर click करना है इसके बाद आपके सामने आपका form का preview आजाएगा जहाँ पर आपके द्वारा भरी गई सभी जानकारी को आप check कर सकते है और अगर आपको लगता कि कोई जानकारी गलत है तो आप update के उपर click करके इसको update कर लीजिए नहीं तो declaration के यहाँ टिक कीजी और pay fee के उपर click करके यहाँ से ok कर दीजिए ok करना के बाद इस तहर का interface आएगा यहाँ पर आपको pay fee के ऊपर click करके पेनाओ के उपर क्लिक करना है अब आपके सामने इस तरह की जो बिल्ड आइस के वो आ जाएगी जहां पर आपको सभी option दिये जाएंगे जिन में से आप जिस माध्यम से चाहे अपनी application फीज जमा कर सकते हैं जैसे कि credit, debit card या फिर net banking तो यहाँ पर दोस्तो अपनी फीज आप आपको इसी website के ऊपर deduct के जाएगा जहां से अपने form फिलप करना श्टार्ट किया था और आप अपने form का final printout ले पाएंगे after application fees तो यह था आपका रजिस्तान fireman online form 2021 किसका पूरा प्रोसेस अगर आपको यह जानकारी पसंद आई है तो आप इस वीडियो को like, share और आपके अ watching, Jai Hind